Hello everyone, this is Mahesh Soni, Director Mahendra Law Institute. Today we are going to start a new topic, that is section number 10, 11 clause 2, 14 and 16 of the SRA 1963. In the last video we have already discussed up to section 8 of this act and today we are going to start a new topic. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली जितनी नोटिफिकेशंस आपको होंगी उस सारी वीडियोस की जो मैं अभी डालूंगा या फिर आगे की जितनी वीडियो डालूंगा उनकी नोटिफिकेशन आपको रेगुलरली मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो के अंदर पहला जो सेक्शन पढ़ने का वो आपका है चैप्टर नंबर 2 के अंदर सेक्शन नंबर 10, जिसको सब्सटीट्यूट किया गया यहाँ पे 2018 के अंदर। 2018 की जो आपकी अमेंडमेंट है उसके अंदर उसको सब्सटीट्यूट कर दिया था सेक्शन 10 को। 10 यहाँ पे जो सेक्शन दे रखा है आज वो बात कर रहा है आपका specific performance in respect of the contract की, लेकिन जो पुराने वाला एक्ट था आपका उसके अंदर क्या चीज़ें रखी है, cases in which the specific performance of the contract enforceable. ये आपका दोनों में फर्क है। अब सब्सटीट्यूट करके इसको छोटा सेक्शन बना दिया। क्या बोलना चाह रहा है, यूँ बोलता है कि कुछ आपके प्रोविजन होंगे जिनके ऊपर आपकी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस नहीं करवाई जा सकती और कुछ के अंदर करवाई जाएंगी। तो सेक्शन 10 है ना, इसके अंदर आपका एक वर्ड शेल यूज़ किया हुआ है। अगर ध्यान से पढ़ोगे तो सेकंड लाइन के अंदर इसके अंदर शेल वर्ड लिखा हुआ है। तो जो आपका सेक्शन 10 है वो एक बार देख लेते हैं, बेयर एक्ट की लैंग्वेज क्या बोल रहा है, फिर उसको एक्सप्लेन करते चलेंगे। Specific performance in respect of the contract, contract के रिगार्डिंग आपकी कुछ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस करवानी है। The specific performance of a contract shall be enforced. जब यहाँ पे स्पेसिफिक परफॉर्मेंस को आपकी shall be enforced by the court, court की यहाँ पे ड्यूटी लगा दी है, एब्सोल्यूट ड्यूटी की तरह ये बात आप बता सकते हो, समझ सकते हो कि यहाँ पे शेल वर्ड यूज है तो ड्यूटी कोर्ट की है एक मतलब से कि यहाँ पे क्या है कि कोर्ट की ड्यूटी बनेगी कि वो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस किसी काम की जो भी आपका बोला गया किसी कॉन्ट्रैक्ट की उसको स्पेसिफिकली परफॉर्म करेगा ही करेगा, लेकिन subject to the provision contained in section 11 clause 2, 14 and 16, but section 16 का, सेक्शन 14 और 11 के क्लोज 2 के प्रोविजन को ध्यान में रखेगा। मतलब उन प्रोविजंस के अंदर आपकी स्पेसिफिकली परफॉर्मेंस नहीं करवाई जा सकती, ऐसा इस सेक्शन 10 के अंदर लिखा हुआ है। अगर जनरली समझे तो क्या होगा कि जब भी कोई पर्सन कोर्ट में जाएगा कि मेरे इस कॉन्ट्रैक्ट को आप स्पेसिफिकली परफॉर्म करवा दो, तो it is the duty of the court कि यहाँ पे क्या करेगा, इसको स्पेसिफिकली परफॉर्म करवाएगा ही करवाएगा। बट अगर यहाँ पे सेक्शन 11 क्लोज 2, 14, 16, 20 उनके लिए बोला गया है कि जिसका भी आप परफॉर्म करवाना चाह रहे हो वो कॉन्ट्रैक्ट आपके परफॉर्म या फिर एनफोर्स नहीं करवाए जा सकते हैं, तो आपको स्पेसिफिक परफॉर्मेंस की जो डिग्री है वो नहीं मिलेगी अगर आपका केस इन सेक्शन के अंदर फॉल करता है तो उस केसेस के अंदर। और अगर if your जो केस है आपका वो अगर not fall under these sections तो it is the duty of the court कि आपको स्पेसिफिकली परफॉर्म वो करके ही देगा, परफॉर्म करवाना ही करवाना पड़ेगा, ऐसे ही सेक्शन के अंदर लिखा है। क्योंकि पहले जो वर्ड था वो मे यूज़ किया हुआ था, अब जो है यहाँ पे शेल वर्ड यूज़ कर रखा है। तो इस केस में क्या रहेगा कि जब भी आपका केस फॉल करता होगा अदर सिचुएशन में अदर देन दो सेक्शन, इन सेक्शन को छोड़ के जहाँ पे फॉल करता होगा तो यहाँ पे कोर्ट की ड्यूटी बनेगी कि वो उसको स्पेसिफिकली परफॉर्म करवा ही करवा देगा। लेकिन 11 के 2 सेकंड जो क्लोज है वो 14 और 16 में यहाँ पे स्पेसिफिकली परफॉर्मेंस नहीं हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेक्शन 11 का क्लोज 2 एक बार देख लेते हैं कि क्या बोलना चाह रहे हैं। अब जो सेक्शन 11 है वो ये बोलते हैं cases in which the specific performance of a contract connected with the trust enforceable. अगर वो चीज़ आपकी एनफोर्सेबल हो सकती है, किन चीज़ों की बात हो रही है कि जो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट कनेक्ट करते हैं किसी ट्रस्टी के साथ, ट्रस्टी से कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है तो उस केस के अंदर आपके हो सकते हैं कि आप यहाँ पे उसको स्पेसिफिकली परफॉर्म करवा ही करवा लो। लेकिन जो सेकंड क्लोज है वो आपका मेन यहाँ पे पढ़ने का है, बोलता है एक contract made by trustee in the excess of his power, जहाँ पे एक ट्रस्टी ने अपनी दी गई स्पेसिफिक पावर को बियॉन्ड, उस पावर के बियॉन्ड भी जाके उसने कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और ब्रीच कर देता है यहाँ पे उस ट्रस्ट का। मतलब दो चीज़ें रहती है, या तो अपने पावर के एक्सीड करके अपनी पावर को उसको एक्सीड करेगा और कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, एक चीज़ ये, या फिर उसके बीच का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको ब्रीच कर रहा है, या फिर आपका यहाँ पे क्या है कि जो ट्रस्ट है उसको ब्रीच कर रहा है। तीन सिचुएशन आप थर्ड जो है उसको इम्प्लाइडली सोच सकते हैं कि जहाँ पे वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, एक तो चीज़ ये उसको परफॉर्म कर देगा तो क्यों दूसरी पार्टी क्या करेगी, ऑब्जेक्शन लेगी नहीं कि जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट किया उसको अपने परफॉर्म ही कर दिया तो कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन यहाँ पे क्या कर रहा है कि जब उस पर्सन ने अपनी पावर के बियॉन्ड जाके उस ट्रस्टी ने कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और उसको ब्रीच कर रहा है, और दूसरा है कि ट्रस्ट को ब्रीच करता हो तो उस चीज़ को भी आप यहाँ पे क्या है स्पेसिफिकली परफॉर्म नहीं करवाया जा सकता, ये आपका फॉल करता है 11 के क्लोज 2 में। इस वजह से सेक्शन 10 के अंदर आपके तीन प्रोवाइजो एक तरीके से बोल रहा है कि 14 में, 16 में और 11 के 2 जो क्लोज है उसके अंदर आपकी स्पेसिफिकली परफॉर्मेंस नहीं करवाई जा सकती है, ऐसा इसके अंदर लिखा हुआ है। अब जो 11 के अंदर मेन जो अगर बात करें तो क्या रहेगा कि ट्रस्ट के साथ साथ जितने भी आपके कॉन्ट्रैक्ट होंगे ना, ट्रस्ट के साथ आपने जो भी कॉन्ट्रैक्ट किया उनको डेफिनेटली परफॉर्म करवाया जाएगा। जैसे मतलब अगर एग्जांपल लेके चलें तो क्या रहेगा कि ए एक ट्रस्टी है, उसने कॉन्ट्रैक्ट किया बी से कि I am paying you 10 lakh rupees, आपको हम क्या कर रहे हैं कि 10 लाख रुपए दे रहे हैं। स्पेसिफिक टाइप की कोई भी क्या है कि एंबुलेंस की रिक्वायरमेंट उनने बोल दी कि मेरे को एक स्पेशल टाइप की आपकी एक एंबुलेंस चाहिए, उसके लिए हम आपको 10 लाख रुपए दे रहे हैं। किसके लिए चाहिए वो? ट्रस्ट के लिए आपको एंबुलेंस उनको चाहिए थी, तो हमारे बेनिफिशियल इंटरेस्ट के लिए जरूरी चीज़ है वो, तो आपको वो भेजनी ही भेजनी पड़ेगी। स्पेसिफिकली परफॉर्मेंस इसका करवाया जा सकता है क्योंकि उसने पहले पेमेंट कर दी थी। एक चीज़ ये रहती है। एक अगर समझे तो क्या रहता है कि अगर आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है होली या फिर पार्टली ट्रस्ट के रिगार्डिंग है, ट्रस्ट से ही डील करता है, तो कोर्ट शैल परफॉर्म, उसको परफॉर्म करवाएगा ही करवाएगा। यहाँ पे इसकी एब्सोल्यूट ड्यूटी बनती है, except as otherwise provided in this act. इस एक्ट के अंदर जैसा भी अगर अदरवाइज कुछ भी प्रोवाइड कर रखा उन चीज़ों को छोड़ के। अदरवाइज कैसा रहेगा, जैसे सेकंड क्लोज के अंदर बता रखा है, तो section 10 read with section 11 clause 2 के साथ। तो अदरवाइज जहां पे बता दिया कि अगर ट्रस्टी ने कोई कॉन्ट्रैक्ट किया बियॉन्ड पावर्स तो उसको परफॉर्म नहीं करवाया जाएगा, ऐसा सेक्शन 11 जो आपका 11 है वो बता रहा है। अब जो सेक्शन नंबर आपका 14 है वो आपका बात कर रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट not specifically enforceable, कि कुछ ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होंगे जिनको स्पेसिफिकली एनफोर्स नहीं करवाया जा सकता, वो सेक्शन आपके 14 के अंदर बता रहा है। सेक्शन 14 के अंदर क्या बोलना चाह रहा है, एक बार बी आर एक्ट की लैंग्वेज देख लेते हैं।
बोलते हैं the following contracts can not be specifically enforced. कुछ तरीके के जो आपके कॉन्ट्रैक्ट बता रखे हैं जहां पे आपके क्या है कि इनको परफॉर्म नहीं करवाया जा सकता। फर्स्ट आपका बोलता है where a party to the contract has obtained और substituted the performance of a contract in accordance with the provision of section 20, कि जो आपने कॉन्ट्रैक्ट किया था, मतलब ए और बी का कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ था 100 बैग लेने के रिगार्डिंग, जहां पे ए ब्रीच कर रहे हैं, बट बी ने क्या किया कि वो कॉन्ट्रैक्ट सी से परफॉर्म करवा लिया। मतलब मेरे को बैग चाहिए और मैं आपसे कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूँ और आप अगर उसको ब्रीच कर रहे हो तो मैंने बैग क्या करे किसी और से खरीद लिए। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि मेरी जो इतनी ज़रूरत थी वो तो पूरी हो रही है ना, तो वो क्या होगा कि एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट सब्सटीट्यूट हो गया है। सब्सटीट्यूशन होगा ना कि आपकी जगह मैंने सामान किसी और से ले लिया, तो जो भी लॉस होगा बी को, he can claim it from A, A से वो आपका क्लेम कर सकता है। और ए को, अब जो ए है उसके अगेंस्ट में स्पेसिफिक परफॉर्मेंस जो है वो बी के अगेंस्ट में आप नहीं ले पाओगे। मतलब अगर जिस पर्सन ने बैग खरीदने थे मैंने सब्सटीट्यूट करके किसी और से वो बैग ले लिए, तो मैं आपके खिलाफ इसको क्या है कि स्पेसिफिक परफॉर्म करवाने के लिए आपको क्लेम नहीं कर पाऊंगा, आपके अगेंस्ट में इसका कोई भी शूट फाइल करने का मेरा राइट नहीं रहेगा, क्योंकि मैंने जो चीज़ मेरी रिक्वायरमेंट की थी वो मैंने किसी और से ले लिया है, तो मेरा कोई लॉस एक तरीके से हो नहीं रहा है। मतलब एक चीज़ रहती है कि अब अगर इसको बियॉन्ड थोड़ा सा सोच के सोचें तो क्या चीज़ रहेगी, जैसे मैंने बैग का कॉन्ट्रैक्ट आपके साथ किया था सौ रुपये पर बैग का, अब अगर मेरे को बाहर से बैग लेने पड़ रहे हैं, आप तो दे नहीं रहे हो, आप नहीं दोगे तो मेरे को बैग कहाँ से लेने पड़ रहे हैं, किसी और पर्सन से, और वहाँ से मेरे को बैग मिले एक सौ दस रुपये के हिसाब से सौ बैग, तो जो दस दस रुपये का पर बैग मेरे को नुकसान हो रहा है उसके लिए कंपनसेट मैं आपको बोल सकता हूँ कि आप मेरे को उसके लिए कंपनसेट कर दो। लेकिन अगर इक्वल वैल्यू में बाहर से कहीं और से खरीद रहा हूँ तो उसके रिगार्डिंग मैं आपसे स्पेसिफिकली परफॉर्म करने के रिगार्डिंग आप पे शूट फाइल नहीं कर पाऊंगा। ऐसा इस सेक्शन के अंदर 14 का फर्स्ट क्लॉज आपका बोल रहा है। जो बी है वो बोलता है contract the performance of which involve the performance of a continuous duty which the court can not supervise. कुछ आपके कॉन्ट्रैक्ट ऐसे होते हैं जहां पे क्या रहता है कि कोर्ट को प्रॉपर तरीके से कोर्ट को यहाँ पे कंटिन्यूसली एक ड्यूटी देनी पड़ेगी, सुपरविजन मतलब कोर्ट को करनी पड़ेगी उसके ऊपर रेगुलरली। क्या है कि कोर्ट को ही ध्यान रखना पड़ेगा आप इस काम को पूरा कर दोगे कि नहीं करोगे। तो इस केस में कोर्ट क्या है उन चीज़ों को अवॉइड करती है कि कहाँ पे कोर्ट अपने एक टकाटक नज़र बना के रखेगी, तो उन केसेस में यहाँ पे क्या करते हैं उसको अवॉइड कर दिया जाता है, उस केस में आपकी स्पेसिफिकली परफॉर्मेंस नहीं करवाई जाएगी। मतलब अगर समझे तो क्या रहेगा कि अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट इस तरीके का है जहाँ पे उसे परफॉर्म करवाने के लिए कोर्ट को कंटिन्यूसली एक ड्यूटी देनी पड़ रही है, कोर्ट को ही उसका सुपरविजन करना पड़ रहा है, तो कोर्ट परफॉर्म करने से मना कर देती है कि क्योंकि कोर्ट के पास हो सकता है कि इतना टाइम भी नहीं होता है कि उसी एक कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करवाने के पीछे लगी रहे, और भी केसेस सॉल्व करने होते हैं। तो जहाँ कोर्ट को लगे कि मैंने अगर अलाउड कर दिया तो पंगा हमें पड़ेगा, हमें क्या रहेगा कि प्रॉपर सुपरवाइज करना पड़ेगा, तो इसलिए कोर्ट वहाँ पे उसको परफॉर्म करने से मना कर सकती है। जो सी क्लोज है वो बोलता है contract which is so dependent on the personal qualification of the parties and the court can not enforce the specific performance of its material terms. Material terms को अंडरलाइन करना है। यूं बोलता है कि किसी भी पर्सन की जहां पे पर्सनल स्किल इन्वॉल्व हो तो फोर्सफुली उसकी परफॉर्म नहीं करवा सकते ना। अगर मान के चलो कि मैं हूं आपको पढ़ा रहा हूं, अब पढ़ाने के ऊपर अगर मैं अपना मन नहीं है, उस लेवल का मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, आप यहाँ पे क्या करोगे, शूट फाइल करोगे। शूट फाइल करने के बाद कोर्ट यहाँ पे क्या है कि मेरी पर्सनल स्किल को परफॉर्म उस लेवल का करवाने के लिए फोर्स कर ही नहीं सकती है, क्योंकि कोर्ट ऑर्डर देगी। क्या ऑर्डर देगी कि आप इनको पढ़ाओ जी, आप इनका सिलेबस टाइम पे क्यों नहीं करवा रहे हो। अब अगर कोर्ट ऑर्डर देगी तो मैं क्या करूँगा, पढ़ा दूंगा, लेकिन उस लेवल का जो चीज़ है ना, जो लेवल मेरे को चाहिए, मतलब जो मैं रेगुलरली पढ़ाता आया हूँ, वो रेगुलर आपका जो एक लेवल है वो मैं आपको दूंगा ही नहीं। तो उस चीज़ को कोर्ट क्या है परफॉर्म नहीं करवा सकती। कोर्ट को थोड़ी ना पता लगेगा कि मैं किस लेवल का पढ़ा सकता हूँ और किस पे नहीं पढ़ा सकता। अब यहाँ पे उसको स्पेसिफिकली उस लेवल का परफॉर्म करवाने के लिए यहाँ पे स्पेसिफिक परफॉर्मेंस नहीं करवाई जा सकती, क्योंकि उस पर्सन की एक पर्सनल स्किल्स हैं। तो हो सकता है कि उस केस के अंदर भी आपकी कोर्ट के अंदर क्या करेगी कि उसको अवॉइड कर देंगे। अब किन किन केसेस में हो सकता है ऐसा, क्रिकेटर हो गया जैसे, क्रिकेटर पर्सन को थोड़ी ना बोलोगे कि आप जाके उस स्किल के साथ खेलो, हो सकता है जल्दी आउट हो जाए, जानबूझ के भी आउट नहीं हो रहा तब भी हो सकता है कि कई बार, या फिर कोई पेंटर हो, या फिर आपका हो सकता है कोई डांसर हो, मूवी के अंदर कोई भी आपका मतलब किसी तरीके का अगर कोई भी किराया मतलब जो भी उसका वो होता है एक रोल पैदा प्ले प्ले करने वाला, तो उस तरीके का कोई भी पर्सन हो सकता है। तो ये चीज़ें आपकी स्पेसिफिकली परफॉर्म नहीं करवाई जा सकती हैं। और जो डी क्लोज है वो आपका बोलता है कि contract with which is in its nature determinable. Determinable आपका क्या रहता है कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट डिटर्मिनेबल नेचर का है तो उन केसेस को भी आपका क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे स्पेसिफिकली परफॉर्म नहीं करवाया जाएगा। क्या बोल रहा है कि ए और बी है, बी हैव द पावर कि उस कॉन्ट्रैक्ट को वो वॉइडेबल डिक्लेयर करवा सकता है। तो ए कोर्ट में गया और बोलता है कि ऑर्डर टू बी, मतलब बी को ऐसा ऑर्डर दो टू परफॉर्म स्पेसिफिकली, कि स्पेसिफिकली वो परफॉर्म कर दे, तो कोर्ट उसे अलाउड नहीं करेगी और बी को ऑर्डर नहीं देगी कि स्पेसिफिकली आप इसको परफॉर्म कर ही दो, क्योंकि जो ऑर्डर आते हैं ऑर्डर के आते ही कॉन्ट्रैक्ट को क्या है कि वो वॉइडेबल करवा लेगा। अब उसको पता है ना कि अगर मेरे को ऐसा ऑर्डर आएगा कोर्ट का तो बी पर्सन उसको वॉइडेबल करवा लेगा, तो कोर्ट अपनी पावर यूज़ करेगी और पार्टी अपनी पावर यूज़ करेगी। यहाँ पे ऐसा हो रहा है, पार्टी के पास ऐसा राइट है ना जहाँ पे आपका क्या क्या कर रहे हैं कि वॉइड डिक्लेयर करवाने का उसका तो पावर ही है, बी पर्सन है उसको वॉइड डिक्लेयर करवा सकती है, एक तरीके का वॉइडेबल है। तो यहाँ पे कोर्ट अपना ऑर्डर देते ही क्या करेगी कि पार्टी अपना पावर यूज़ करेगी और उसको आप वॉइडेबल डिक्लेयर करवा लेगी, तो भी परफॉर्म नहीं हो पाएगा। मतलब बात ये हो रही है ना कि बी पर्सन जहाँ पे परफॉर्म करना ही नहीं चाह रहा है, तो जब भी उसको स्पेसिफिकली उसके ऊपर दबाव डाल के ऑर्डर आएगा कोर्ट का, आते ही वो उसको डिक्लेयर करवा लेगा वॉइडेबल। तो उस केस के अंदर कोर्ट ने भी अपनी पावर को यूज़ कर लिया और पार्टी ने भी अपनी पावर को यूज़ कर लिया। पावर तो यूज़ दोनों ने कर ली, लेकिन यहाँ पे कोर्ट के ऑर्डर आने के बाद भी वॉइडेबल डिक्लेयर करवा लिया तो उसको स्पेसिफिकली परफॉर्म तो कर ही नहीं पाएगा वो। तो यहाँ पे भी आपका क्या है कि ऑर्डर पास नहीं करेगी कोर्ट और उसको अलाउड नहीं करा जाएगा कि आप शूट फाइल कर दो उस पर्सन के खिलाफ जिसका जो आपका कॉन्ट्रैक्ट है वो आपका डिटर्मिनेबल नेचर का हो उस केस के अंदर। मतलब डिटर्मिनेबल जिनको आप कैंसिल किया जा सकता हो उसको बोलते हो, डिटर्मिनेबल नेचर आपका जिनको कैंसिल किया जा सकता हो। तो यहाँ पे कोर्ट की और पावर की दो, दोनों की पार्टीज की पावर है। पार्टी अपनी पावर को यूज़ करेगी उसको कैंसिल करवाने में, कोर्ट उसको ऑर्डर देगी, कोर्ट ऑर्डर देगी परफॉर्म करने की, तो इधर से वो ऑर्डर ले आएगा कि हाँ जी मैं तो इसको कैंसिल करवा रहा हूँ, तो उस केस के अंदर भी उसको स्पेसिफिकली परफॉर्म नहीं करवाया जा सकता। अब सेक्शन आपका आता है सिक्सटीन नंबर।
16 आपका बोलता है personal bar to relief, relief के ऊपर पर्सनली बार लगा देना। क्या बोलना चाह रहा है कि person who can not claim the specifically performance, मतलब इनके रिगार्डिंग बात हो रही है 16 के अंदर कि कौन से पर्सन होंगे जिनको आप अलाउड नहीं करोगे स्पेसिफिक परफॉर्मेंस की डिक्री पास करने से। बोलता है specific performance of a contract can not be enforce in favour of a person, किसी ऐसे पर्सन के फेवर में स्पेसिफिक परफॉर्मेंस की डिक्री को पास नहीं करा जाएगा। फर्स्ट आपका ए जो है वो आपका 2018 के अंदर इंसर्ट किया गया। बोलता है who has obtained the substituted con-, uh, performance of the contract under section 20। 20 में जाके जिस पर्सन ने सब्सटीट्यूटेड परफॉर्मेंस करवा ली है किसी की, तो उस केस के अंदर भी क्या रहता है कि मतलब उसने सब्सटीट्यूटली 20 में जाओगे तो एक बार 20 की हेडिंग भी देख लो क्या बोलना चाह रहा है। 20 आपका सेक्शन बोल रहा है substituted performance of a contract, मतलब बिना किसी तरीके की डिफीटिंग ऑफ प्रोविजन, किसी भी अदर जो आपके कॉन्ट्रैक्ट के प्रोविजन है उनको डिफीट किए बिना उस पर्सन ने क्या कर लिया कि किसी तरीके से उसने अपनी जो रेमेडी उसको चाहिए थी वो कहीं से भी ले ली है, जो चीज़ उसको चाहिए वो उसने खरीद ली है, तो उस केस के अंदर उस पर्सन को आप बार लगाओगे उसके ऊपर कि आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट कॉन्ट्रैक्ट हो जाने के बाद आप शूट फाइल नहीं करोगे उसके स्पेसिफिकली परफॉर्म करवाने के रिगार्डिंग। जैसे पहले आया था ना 14 के ए के अंदर जो बैग वाला मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि जहाँ पे बैग मेरे को चाहिए थे आप दे नहीं रहे हो, मैंने कहीं और से ले लिए, तो उसके बाद मैं आपके खिलाफ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग शूट फाइल नहीं कर पाऊंगा। जो बी इसके अंदर बी क्लॉज है बोलता है who has become incapable of performing, मतलब ये बोल रहा है कि खुद के पार्ट को वो जो पर्सन अपने पार्ट को ही आप क्या कर रहे हो कि परफॉर्म ही नहीं कर पा रहे, दूसरे को बोलते कि आप परफॉर्म करके दो। अब मैंने आपसे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया था कि मैं आपको 1 तारीख को पैसे दे दूंगा, 2 को आप मेरे को सामान भेज देना। अब 1 तारीख को शाम को बैठ के मीटिंग होती है कि आपने कल सामान भेजना है, मैंने आज पेमेंट देनी है, उस टाइम पे मेरे पास पैसे ही नहीं है। अब पैसे नहीं है तो मैं अपना पार्ट जो है यहाँ पे परफॉर्म ही नहीं कर सकता। अपना जब मैं खुद का पार्ट ही परफॉर्म नहीं करवा सकता तो आपसे मैं एक्सपेक्ट कहाँ से करूँगा कि आप यहाँ पे इसको परफॉर्म कर दोगे। जैसे एक मैक्सिम रहते हैं, one should come to the court with the clean hand, तो उस केसेस के अंदर क्या रहेगा कि एक पार्टी खुद जो कोर्ट के अंदर आ रही है कम से कम वो तो फोल्ड करके ना आए। अब मैं खुद फोल्ड कर रहा हूँ कि मेरे पास पैसे नहीं है, और मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि, या फिर आपके ऊपर बाउंडेशन लगवाने की कोशिश कर रहा हूँ, या फिर आपको एक तरीके से फोर्स करने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप अपने पार्ट को परफॉर्म करो, तो यहाँ पे मेरे को अलाउड नहीं करा जाएगा। जहाँ पे प्लेंटिफ खुद ही अपनी गलती कर रहा है, मतलब एक तरीके से देखा जाए तो प्लेंटिफ है himself incapable of performing his part है। अगर प्लेंटिफ पर्सन ही अपने पार्ट को परफॉर्म नहीं कर सकता, या फिर violate the term of the contract कर रहा है, या फिर आपका एक तरीके से देखा जाए तो his part of the contract still unperformed हो, अभी भी आपका उसका पार्ट जो है वो आपका अनपरफॉर्म्ड है, रिमेन टू बी परफॉर्म्ड जिसको बोल सकते हो, तो उन केसेस के अंदर भी आपका हो सकता है। या फिर कमिटिंग फ्रॉड करती हो खुद ही पार्टी, या फिर एक्टिंग बाय वेयरिंग the और altering the terms of the contract है, मतलब जितने भी जिस टर्म के हिसाब से बोला गया था पहले कि कॉन्ट्रैक्ट को इस इस टाइम पे इस तरीके से परफॉर्म करना है, लेकिन उसकी टर्म्स के अंदर मैं ही चेंज कर रहा हूँ, मैंने खुद ही उसके अंदर चेंज कर दिया और उसके बाद आपसे बोलता हूँ कि आप इसको पुराने वाले टर्म्स के हिसाब से आप उसको परफॉर्म करो, मैं अपनी अलग करूंगा, तो उस केसेस के अंदर क्या होगा कि मेरे को अलाउड नहीं करेंगे कि स्पेसिफिकली परफॉर्म मैं करवा सकूँ, उसके लिए शूट फाइल करूंगा मैं, इस, इस तरीके से उसको अलाउड नहीं करा जाएगा।
सी क्लोज है बोलता है who fails to prove that he has performed और has always been ready to willing to perform. इसके अंदर ये बोलता है कि प्लेंटिफ जो है ना हिमसेल्फ ही फेल हो जाता है टू प्रूव कि उसने अपना पार्ट जो था वो परफॉर्म कर दिया। अगर मैं हूँ आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो मैं ही फेल हो रहा हूँ कि मैंने अपना पार्ट परफॉर्म कर दिया, मतलब यूँ है कि मेरी ड्यूटी बनती थी मैं आपको पहले पेमेंट करता, तो मैं इस बात को प्रूव ही नहीं कर पा रहा हूँ कि मैंने इसकी पेमेंट पहले से कर दी है, या फिर मैं विलिंग था या रेडी टू परफॉर्म था मेरे पार्ट को, तो उस तरीके का मैं प्रूव ही नहीं कर पा रहा हूँ, तो कोर्ट क्या करेगी, डिफेंडेंट को नहीं बोलेगी कि आप स्पेसिफिकली इसको परफॉर्म कर दो, क्योंकि जब तक प्लेंटिफ पर्सन खुद ही फॉल्ट कर रहा है तो दूसरी पार्टी के ऊपर यहाँ पे आप बर्डन नहीं डाल सकते उसको परफॉर्म करने का। तो ये सेक्शन 16 के अंदर आपकी चीज़ें बता रखी है। उसके बाद आपकी आती है एक्सप्लेनेशन। एक्सप्लेनेशन बोलती है for the purpose of clause C, जो सी क्लोज है उसके पर्पज से बोलता है where a contract involve the payment of the money it is not essential for the plaintiff to actually tender to the defendant. यहाँ पे यूँ बोल रहा है कि सौ रुपये का अगर मान के चलो बैग का कॉन्ट्रैक्ट हुआ था कुछ दस हज़ार रुपये में, और अब एक अगर ए है वो बैग नहीं भेज रहा है तो वो जो बी है ना वो कोर्ट में स्पेसिफिकली परफॉर्म करेगा, परफॉर्म करवाने के लिए यहाँ पे कोर्ट में जा, जा सकता है। तो जो फर्स्टली क्या रहेगा कि उसको बी को ये प्रूव करना पड़ेगा कि मैंने पेमेंट कर दी थी, या तो ये चीज़ रहेगी, या फिर क्या रहेगा कि बैग नहीं मिले हैं, इस बात को प्रूव कर सकता है कि मैंने पेमेंट कर दी बैग नहीं मिले। अगर वो प्रूव नहीं कर पा रहा तो आपका क्या रहेगा, सी क्लोज के अंदर फोल्ड करेगा, और वो पर्सन यूँ बोलता है कि आपने खुद ने ही अपने पार्ट को यहाँ पे प्रूव ही नहीं कर पा रहा, कि आपने बोला ना कि उसके बैग नहीं भेजे हैं या तो ये बात, या फिर आपने बोल दी कि मैंने जिसको पेमेंट कर दी थी उसको प्रूव नहीं कर पा रहे, तो उस केस के अंदर आपकी एक्सप्लेनेशन दे रखी है सी क्लोज के अंदर। सी की जो एक्सप्लेनेशन वो है दो आपकी दे रखी है। फर्स्ट आपका क्या बोलना चाह रहा है कि जब भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मनी पेमेंट इन्वॉल्व हो, मतलब आपने मनी की पेमेंट करनी है, वो चीज़ आपकी इन्वॉल्व हो रखी है किसी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, तो प्लेंटिफ के लिए ऐसा जरूरी नहीं होगा कि परफॉर्म करवाने के लिए जो वो चाह रहा है स्पेसिफिकली परफॉर्म करवाने के लिए कि मैं इसको स्पेसिफिकली परफॉर्म करवाना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए एक्चुअल में मनी को टेंडर करे। वो एक्चुअली मनी को टेंडर नहीं भी करेगा तो भी काम चल सकता है। वो बोलता है कि मैं रेडी हूँ टू will या फिर विलिंग टू पे हूँ, तो उस केस के अंदर भी वो बोल सकता है कि मेरे को आप सामान भेज दो, मैं आपको पैसे दे दूंगा। लेकिन यहाँ पे दूसरी सिचुएशन एक ये भी रहती है कि या तो वो खुद एक्चुअली टेंडर करे, ऐसा भी जरूरी नहीं है, या फिर आपका क्या रहेगा, मतलब इस तरीके से टेंडर करेगा डिफेंडेंट को बोले कि लो जी पैसे ले लो और इसको परफॉर्म कर दो आप, या फिर पैसे कोर्ट में डिपॉजिट करवाने की भी जरूरत नहीं होती जब तक कि उसको स्पेशल डायरेक्शन ना दी जाए कोर्ट के द्वारा। ये इसके अंदर लिखा है। और to deposit in the court any money except when so directed by the court, जब तक उसको कोर्ट स्पेसिफिकली डायरेक्ट नहीं करती तब तक उसको यहाँ पे पैसे पहले टेंडर करने की, मतलब ऑफर करने की, टेंडर वर्ड को साथ में पढ़ सकते हो ऑफर के लिए, कि ऑफर करने की, डिफेंडेंट को ऑफर करने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज़ क्या कर रहा है कि अगर उसको कोर्ट में पैसे जमा करवाने के लिए नहीं बोला गया तो कोर्ट पैसे, कोर्ट के अंदर भी पैसे जमा करवाने की उसको ज़रूरत नहीं होगी। वो क्या कर सकता है कि नॉर्मली बोल देगा कि मैं विलिंग टू पे हूँ, आप आ जाओ, सामान दे जाओ, मैं पैसे दे दूंगा।
और दूसरा बोलता है कि अगर बी प्रूव कर देता है, मतलब बोलता है कि the plaintiff must prove the performance of और readiness and the willingness to perform the contract according to its true construction. अब ये बोलता है कि बी प्रूव कर रहा है कि मैंने अपना पार्ट जो था वो परफॉर्म कर दिया है और पूरी पेमेंट कर दी है, या फिर पेमेंट करने के लिए मैं रेडी हूँ, तो इट इज़ द सफिशिएंट, ये यहाँ पे चीज़ क्या रहेगी, सफिशिएंट रहती है। तो कोर्ट है can order for the specific performance in such a situation. उस सिचुएशन के अंदर क्या है कि कोर्ट की यहाँ पे ड्यूटी बनेगी जब प्लेंटिफ पर्सन ये प्रूव कर देता है कि यहाँ पे मैंने अपने पार्ट को परफॉर्म कर दिया, रेडी हूँ, विलिंग हूँ मैं इसको परफॉर्म करने के लिए, तो कोर्ट यहाँ पे उसको स्पेसिफिकली परफॉर्म करवा ही करवा देगी। तो ये सेक्शन आपका 16 था। तो ये आपके सेक्शन नंबर जो जरूरी जरूरी जितने थे इसके अंदर हमने कवर कर लिए। अगली वीडियो के अंदर इसके आगे के सेक्शन को मैं कवर कर दूंगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक करके, शेयर करके, मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। अगर इसके अंदर कोई भी आपको क्वेरी लग रही है तो कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर दीजिए, मैं आपको कोशिश करूंगा उसको और अदर किसी भी वीडियो के अंदर उसको एक्सप्लेन करने की, या फिर आपको मैं राइटिंग में ही इसको लिख के कुछ भी कोशिश करूंगा, कुछ भी जो चीज़ आपकी होगी क्वेरी को क्लियर करने की। आप मेरे को अभी तक अपने अगर इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो नहीं किया तो जाके फॉलो कर लो, लिंक इसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। जितने भी केसेस होंगे इनको मैं डिस्क्रिप्शन के बॉक्स के अंदर ही आपको मैं प्रोवाइड करवाता रहूँगा साथ के साथ। तो thank you so much for watching this video.